हेलो दोस्तों, most welcome in all about exam YouTube channel. दोस्तों इस वीडियो में हम खास बात करने वाले हैं यहाँ पे यूपी बीएड एग्ज़ाम को लेकर के। आप सबों को पता ही होगा कि यूपी बीएड के 2020 के एग्ज़ाम अभी हाल ही में होने वाले हैं 9 अगस्त को। यूपी बीएड 2020 के एग्ज़ाम अभी हाल ही में 9 अगस्त को प्रस्तावित है, जिसके लिए अभी एडमिट कार्ड भी आना बाकी है। अब हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं उसी UP B.Ed 2020 exam जो 9 अगस्त को प्रस्तावित है, उसके एडमिट कार्ड और उसके क्या एग्ज़ाम सही समय पे होने जा रहे हैं या फिर एग्ज़ाम आपके पोस्टपोन हो रहे हैं, एग्ज़ाम फिर से पोस्टपोन किए जा रहे हैं। साथ ही हम देखेंगे लखनऊ यूनिवर्सिटीज़ के फाइनल ईयर के से फाइनल ईयर के एग्ज़ाम से जुड़ी जितनी सारी अपडेट आ रही है उसके बारे में। अब आइए वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं आपके यूपी बीएड एग्जाम से जुड़ी क्या अपडेट आ रही है। लेकिन उससे पहले बता दूं, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो पसंद आता है तो लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो आइए शुरू करते हैं और देखते हैं क्या है वो इन्फॉर्मेशन। दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं यूपी बीएड जो अभी 2020 होना है 9 अगस्त को, यहाँ पे देख सकते हैं आप ये लास्ट जो यहाँ पे सबसे लास्ट का अपडेट है यूपी बीएड का ऑफिशियल साइट, lucknow university का ऑफिशियल साइट पे, वो यही है कि आप सबको पता होगा इस बार आपका लखनऊ यूनिवर्सिटी एग्ज़ाम कंडक्ट कराने का काम कर रहा है। अब हम बात करें कि आपका जो एडमिट कार्ड की जो डेट पहले से डिसाइड की गई है यूपी बीएड के अनुसार कि आपका एडमिट कार्ड 25 जुलाई को प्रस्तावित कर दिया जाएगा, आ जाएगा पूरा ऑफिशियल साइट पे आ जाएगा, आप डाउनलोड कर सकते हैं। इसके लिए हम बता दें आपको कि हमने पिछले वीडियो में बताया था कि जो आपका एलयू है यानी कि lucknow university है, इसने एक कमेटी का गठन किया। कमेटी के गठन के बाद इन्होंने सारे डेट को फिक्स करने का काम किया, चाहे वो एडमिट कार्ड से रिलेटेड हो या फिर आपके रिजल्ट से रिलेटेड हो, आपके फिर या तो आपके काउंसलिंग डेट से रिलेटेड हो, जिन्हें जो आपको पहले से पता हो, क्योंकि हमने प्रीवियस वीडियो में आपको सारे डिटेल्स बता दिए थे। लेकिन जो अब सबसे लेटेस्ट अपडेट आ रही है ये देखते हुए कि जो आपके हमने बताया था कि कमेटी के गठन के दौरान जो वहाँ पे स्टाफ्स कोरोना पाए गए, लगभग पाँच से छः स्टाफ अभी तक कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं और सारों अब अब वहाँ पे और जितने भी कैंडिडेट हैं और सारे कैंडिडेट्स हैं उनको क्वारंटाइन में रखा गया है, उनका भी अभी पॉजिटिव और या नेगेटिव टेस्ट होना बाकी है अभी। अब उनको क्या होता है अभी देखने वाली बात होगी, लेकिन हमको उससे ज़्यादा मतलब नहीं है। लेकिन यहीं पे मैं बता दूं कि अभी आपने अभी आपके बहुत सारे प्रश्न आ रहे हैं छात्रों के मन में बहुत सारे कि क्या एग्ज़ाम कैंसिल होगा, एग्ज़ाम पोस्टपोन्ड होगा। तो देख लीजिए यहाँ पे ऑफिशियल साइट अभी तक कोई नहीं आया, देख सकते हैं यहाँ पे जेई के कोई ऑफिशियल साइट पे यहाँ पे नोटिस नहीं आया एग्ज़ाम कैंसिल होने का। लेकिन आपका एग्ज़ाम 100% कैंसिल हो रहा है, 100% फिर से पोस्टपोन हो रहा है, इसमें कोई दो मत नहीं है। अब मैं कैसे कह रहा हूँ तो मैं आपको प्रूफ दिखाने वाला हूँ और सारे प्रूफ्स के साथ बात करने वाला हूँ। इसके लिए मैं आपको एक बात याद दिला दूं कि प्रीवियस वीडियो में हमने बताया था आपको कि जो भारत में इस लॉकडाउन के अंतर्गत और इस अभी कोरोना के दौर में एक एग्ज़ाम कंडक्ट कराई गई थी, और वो एग्ज़ाम थी, अगर आपको नहीं पता होगा तो वो आप जान लीजिए, वो एग्ज़ाम थी कीम की एग्ज़ाम, के ई A M KEAM ये केरल की एक स्टेट गवर्नमेंट की एग्ज़ाम है जो मेडिकल की एंट्रेंस एग्ज़ाम है, मेडिकल की एग्ज़ाम कराती है एंट्रेंस एग्ज़ाम। इसमें बहुत कम छात्र, मात्र कह सकते हैं बीस से पच्चीस तीस हज़ार छात्र ऐसे करके मतलब ला, एक लाख के अंदर अंदर ही छात्र थे, वो कम छात्र थे। इनका एग्ज़ाम कंडक्ट कराने का काम किया गया केरल के अंतर्गत। लेकिन अभी सोलह तारीख को ये एग्ज़ाम हुआ, हमने आपको बताया था सोलह तारीख को एग्ज़ाम हुआ और बीस तारीख से इसमें कोरोना के केसेस मिलने शुरू हो गए स्टूडेंट्स में। अब ये बहुत बड़ी अपडेट है, एक तरह का ट्रायल था, एक तरह का ह्यूमन ट्रायल किया गया था एग्ज़ाम को कोरोना के काल में कंडक्ट कराने के, लेकिन ये सक्सेस नहीं हुई। भारत के अंतर्गत ये सक्सेस नहीं हुआ और अभी मात्र चार दिन के अंतर्गत पाँच कोरोना पेशेंट मिल गए। इसमें स्टूडेंट्स भी मिल रहे हैं और पेरेंट्स भी मिल रहे हैं कोरोना पॉजिटिव। जो पहले से एसिम्टोमेटिक थे उनको कोरोना नहीं था, लेकिन अब कोरोना उनमें लक्षण देखने मिल रहा है। अब मात्र चार दिन के अंदर, तो आने वाले दिनों में अभी ये आशंका जताया जा रहा है कि अभी और छात्रों को कोरोना पॉजिटिव जो एग्ज़ाम देने जा गए हैं उन्हें मिल सकता है। इस वजह से अभी भारत सरकार ने एक्शन लिया है और लगातार सभी एग्ज़ाम्स, कोई भी एग्ज़ाम हो, अभी देखिए सबसे बड़े एग्ज़ाम एसएससी की एग्ज़ाम आपकी होनी थी और इसके डेट को प्रस्तावित किया गया था सत्रह अगस्त से। इसे अब एसएससी ने तुरंत, आयोग ने एसएससी ने तुरंत कैंसिल करके सीधे इसका एग्ज़ाम अक्टूबर में कर दिया। वहीं पे आपको बता दें कि बिहार की बीएड परीक्षा है, बिहार बीएड परीक्षा, इसने भी एग्ज़ाम को पोस्टपोन कर दिया। इसने भी एग्ज़ाम को लेकर के सीधे अक्टूबर के बाद चली गई। अब अक्टूबर तक एग्ज़ाम नहीं होगा। इसके पहले भी देखें तो बिहार ने कई सारे एग्ज़ामों को सीधे बोल दिया कि नवंबर के पहले हम कोई एग्ज़ाम लेंगे ही नहीं। बहुत सारे एग्ज़ाम, चाहे बिहार पुलिस के अंतर्गत आने वाले कुछ एग्ज़ाम हो या फिर अन्य एग्ज़ाम्स को सीधे तौर पर बिहार ने बोल दिया है। अब मैं बता दूँ कि आपको कि जो सबसे बड़ी यहाँ पे यही एक तरह का अपडेट हम कह सकते हैं कि जो एग्ज़ाम अभी है लगातार सारे पोस्टपोन किए जा रहे हैं। अब कोई मतलब कह सकते हैं कोई आपका एग्ज़ाम नहीं, क्योंकि आप, आपको लग रहा है यूपी बीएड में साढ़े चार लाख के पास में कैंडिडेट है। अब बहुत सारे छात्र जो मैसेज करते हैं कि सर एग्ज़ाम हो जाना चाहिए, देख लेंगे, ये कर लेंगे, वो कर लेंगे, तो दोस्तों आप लोगों को लग रहा है कि हाँ एग्ज़ाम देने हम जाएंगे, हम कुछ नहीं होगा। तो अगर आप जाने लगे एग्ज़ाम देने और उस जब एग्ज़ाम दे करके आने के बाद अगर कोरोना पॉजिटिव आप हो जाते हैं या फिर आपके चलते आपके घर में कोई कोरोना पॉजिटिव हो जाता है, तो आप केवल जिम्मेवार होंगे इसके, और आपका आयोग जो एग्ज़ाम कंडक्ट कराने की यूनिट है वही जिम्मेवार होगी। तो इसीलिए ये फैसला गवर्नमेंट ले रही है, एक्शन ले रही है, क्योंकि ये बहुत ज़रूरी है एग्ज़ाम अभी अभी पोस्टपोन करना, क्योंकि अभी एग्ज़ाम पोस्टपोन होना बेहद ज़रूरी है। अगर अब मैं आपको बता दूं कि एग्ज़ाम के पोस्टपोन के बाद आपका जो न्यू डेट होगा वो क्या होगा, तो मैं आपको बता दूं अक्टूबर से पहले आपका कोई एग्ज़ाम नहीं हो सकता। अब इतना आपको कन्फर्मेशन आपको रखना ही होगा। दोस्तों यही अपडेट था आज इस वीडियो में। आप देख सकते हैं एसएससी के जो एग्ज़ाम कैंसिल किए गए हैं, सीधे बोल दिया गया कि हम अक्टूबर के पहले एग्ज़ाम कंडक्ट नहीं करा पाएंगे। तो एसएससी एक बहुत बड़ा आयोग है और वो बहुत अच्छा फैसला ले चुका है। कई बार उसने इस भी एग्ज़ाम डेट को कैंसिल करने का काम किया है, इसीलिए अब सभी एग्ज़ाम कैंसिल किए जाने। आप देखें तो यूपी बीएड के अलावा देखें तो बिहार बीएड के एग्ज़ाम को कैंसिल हुआ, बहुत सारे एग्ज़ाम कैंसिल किए जा रहा अलग अलग एमपी में भी कई एग्ज़ाम कैंसिल हो चुके हैं, फिर राजस्थान ने भी कई एग्ज़ाम को कैंसिल कर दिया। अब फाइनल ईयर के एग्ज़ाम की बात करें तो फाइनल ईयर के भी एग्ज़ाम आपके अक्टूबर तक, अब सितंबर तक कही जा रही थी, लेकिन अब आपको नया नया एसओपी आने वाला है और नया गाइडलाइंस यूजीसी के द्वारा अभी फिर से जारी किए जाने वाला है। सुप्रीम कोर्ट के सुप्रीम कोर्ट में यूजीसी के मामला को ले जाए जाने के बाद अभी फिर से नया गाइडलाइंस जारी होने वाला है और नया गाइडलाइंस में आपको सीधे तौर पर बताया जाए कि आपके फाइनल ईयर पर फाइनल ईयर को क्या किया जाए, किस तरह प्रमोट किया जाएगा या फिर एग्ज़ाम लिया जाएगा। एग्ज़ाम अगर लिया जा रहा है तो आपको अक्टूबर तक, अक्टूबर के पहले एग्ज़ाम नहीं लिया जा सकता है ऑफलाइन एग्ज़ाम। अगर एग्ज़ाम घर से होकर दिया जाने की ऐसी व्यवस्था कर रही है सरकार, मोबाइल से वगैरह कैसे भी आप दे सकते हैं ऑनलाइन, तो वो अलग बात है। लेकिन अभी मैं आपको बता दूं कि ऑफलाइन आपका एग्ज़ाम अक्टूबर तक कोई भी एग्ज़ाम, चाहे फाइनल ईयर का हो या अन्य एग्ज़ाम हो, वो आपके एग्ज़ाम सेंटर्स पे जाकर देने लायक स्थिति में नहीं है। अभी भारत और भारत के अंतर्गत अभी सभी एग्ज़ाम को लगभग अक्टूबर तक पोस्टपोन करने की बात चल रही है। फाइनल डिसीजन अभी आना बाकी है, अभी ऑफिशियल साइट पे कोई डिसीजन नहीं आया है, लेकिन मैं आपको कंफर्म कर देता हूं कि दो चार पाँच दिन के अंतर्गत पूरे डिसीजन आ जाएंगे। अभी हमको लग रहा है कि मात्र दो दिन के अंतर्गत सारे डिसीजन आ जाएंगे ऑफिशियल साइट पे। तो आज इस वीडियो में इतना ही फ्रेंड्स, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।